अगर आप भी स्वादिष्ट हरी मिर्च की अचार बजार जैसी बनाना चाहते हैं तो पूरा वीडियो देखें अचार बनाने के लिए हमने लिया है हरी मिर्च, कस्मिरी मिर्च, अध्रक, लहसुन सबको अच्छे से धोकी पोच लिया है और सबको हमने चौप कर लिया है सारे हरी मिर्च को हमने चौप कर लिया है फिर हम ग्रेटर में सारे मिर्च को डाल के ग्रेट कर लेंगे अब इधर इमली को विनेगर में डाल देंगे शोप होने के लिए विनेगर में इमली शोप हो रहा है तब तक सारे सामगरी को हम ग्रेटर में से ग्रेट कर लेंगे ग्रेट करने के बाद हमने एक पैन दिया है पैन में तेल गरम किया है फिर उसमें हेंग डालेंगे और उपर से पंच फोरन डालके अच्छे से तरकने देंगे जब पंच फोरन अच्छे से तरक जाए अब हम इसमें डालेंगे अधरक लहसुन जो हमने ग्रेट करके रखा है उसको इसमें डालके फिर मिक्स कर लेंगे एक से दो मिनट पकाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे आधा चमच हल्दी और दो चमच कस्मेरी मिर्च डालके फिर मिक्स करेंगे एक से दो मिनट मिक्स करने के बाद अब इसमें हरी मिर्च डालेंगे फिर कस्मेरी मिर्च जो हमने चौप करके रखा है उसको इसमें मिक्स करेंगे फिर मिक्स करके अच्छे से एक से दो मिनट पका लेंगे एक दो मिनट पकाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे दो चमच काला नमक दालके और फिर मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे उबली का फल्प हमने रखा है उसको इसमें डालके फिर मिक्स कर लेंगे एक दो मिलत पकाने के वाद लीजिये मिर्चिति की अचार तैयार है अगर आपको भी इस तरह की मिर्चिति की अचार बनाने हैं तो वीडियो जरूर देखें और ठंडा करने के वाद आप जार में डालें अमहीलू आप इसका स्वाद ले सकते हैं अगर वीडियो पसंद आए तो आप लाइक करिए शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंकिश